Hey guys, welcome to my channel Cute Love.
चलिए तो My Boyfriend का part 6 एक्सप्लेनेशन शुरू करते हैं।
Last
लास्ट पार्ट में हमने देखा था कि लैन सिचैन और सिजुई हॉस्पिटल पहुंच जाते हैं। तभी वो दोनों जेंचा और जिनलिंग को देखते हैं।
हैं।
जेंचा और जिनलिंग भी उन्हें देख लेते हैं। तभी वो चारों एक साथ कहते हैं कि तुम यहाँ क्या कर रहे हो। तभी जिनलिंग और सिजुई लैन सिचैन और जेंचा को देखने लगते हैं। तभी लैन सिचैन और जेंचा कहते हैं कि क्या तुम दोनों एक दूसरे को जानते हो। जिनलिंग और सिजुई कहते हैं कि हम एक दूसरे से पहले मिल चुके हैं। तभी वांगजी लैन सिचैन से कहता है कि ब्रदर, आप दोनों एक दूसरे को जानते हैं। तभी लैन सिचैन वांगजी से कहता है कि हम पहले मिल चुके हैं। विंग कहता है कि लगता है कि हमारी फैमिली एक दूसरे को पहले से जानती है। तभी लैन सिचैन वांगजी से कहता है कि ये कौन है। तभी विंग कहता है कि मेरा नाम है वीवू शियाओ और मैं वांगजी का फ्रेंड हूँ। तभी यानली वांगजी से कहती है कि आशियन की मदद करने के लिए शुक्रिया। वांगजी कहता है कि थैंक यू तो मुझे विंग से कहना चाहिए क्योंकि विंग ने मुझे उन गुंडों से बचाया।
क्यों?
विंग उस समय वांगजी से कहता है कि तुम उस समय क्या सोच रहे थे, उन गुंडों से अकेले लड़ने लगे, अगर तुम्हें कुछ हो जाता तो तुमने सोचा है कि विंग उस समय कहने वाला होता है कि मेरा क्या होता। विंग अपने मन में सोचता है कि मैं अभी ये क्या कहने जा रहा था। तभी वांगजी विंग से कहता है कि विंग, तभी विंग कहता है कि क्या तुमने सोचा है कि तुम्हारी फैमिली की क्या हालत होती। विंग उस समय कंफ्यूज और गुस्से में होता है। तभी वांगजी कहता है कि विंग, अगर मैं वो सब, विंग कहता है अगर मैं वो सब मतलब क्या, मैं यहाँ से जा रहा हूँ। विंग ऐसा कह के वहाँ से उठ के जाने लगता है, लेकिन उसके पैर के चोट के वजह से वो फिर से गिरने वाला होता है, लेकिन वांगजी उसे फिर से बचा लेता है। उस समय विंग और वांगजी एक दूसरे को देखने लगते हैं।
विंग
विंग का दिल उस समय जोर से धड़कने लगता है। तभी विंग वांगजी से दूर हटता है और वांगजी से कहता है कि मुझे तुम्हारी मदद की जरूरत नहीं, और जेंचा को अपनी मदद के लिए बुलाता है और कहता है कि चलो यहाँ से चलते हैं। विंग और जेंचा वहाँ से चले जाते हैं। तभी यानली वांगजी से कहती है कि आशियल की बातों का बुरा नहीं मानना, आशियल तुम्हारी बहुत चिंता करता है, इसीलिए वो तुमसे इतना नाराज़ है। वांगजी कहता है कि कोई बात नहीं, मैं समझता हूँ। तभी यानली वांगजी से कहती है कि क्या मुझे तुम लोगों का नंबर मिल सकता है, मैं आप लोगों को डिनर के लिए बुलाना चाहती हूँ। लैन सिचैन कहता है कि हाँ बिल्कुल, आप हमारा नंबर ले सकती हैं। तभी यानली कहती है कि मैं आपको एड्रेस सेंड कर दूंगी और टाइम भी। तभी जिनलिंग सिजुई से कहता है कि मैं तुम्हारा डिनर के लिए इंतज़ार करूंगा, तुम ज़रूर आना। सिजुई कहता है कि हाँ क्यों नहीं, मैं ज़रूर आऊँगा। तभी हम विंग को देखते हैं जो बहुत कंफ्यूज होता है। तभी जेंचा कहता है कि तुम अपने दोस्त से इतना नाराज़ क्यों हो, वो बस तुम्हारी मदद करने की कोशिश कर रहा था।
विंग कहता है कि मुझे पता है, लेकिन अगर उससे कुछ हो जाता तो? तभी वहाँ यानली और जिनलिंग आ जाते हैं। यानली विंग से कहती है तो क्या अब हम घर चले? आगे हम देखते हैं कि अगले दिन जब विंग अपने स्कूल जा रहा होता है तब वो वेंगनी से टकरा जाता है। विंग की पैर की चोट के वजह से विंग को बहुत दर्द होता है। वेन्नी ये देख के विंग से माफ़ी माँगता है और कहता है क्या तुम्हें मेरी मदद चाहिए?
विंग
कहता है कि नहीं, इसकी कोई ज़रूरत नहीं, लेकिन वेन्नी फिर भी उसकी मदद करने लगता है। विंग वेन्नी से कहता है कि तुम्हारा शुक्रिया। वेन्नी कहता है कि इसकी कोई ज़रूरत नहीं।
विंग
वेन्नी से कहता है कि वैसे तुम्हारा नाम क्या है? वेन्नी कहता है कि मेरा नाम वेन्नी है।
विंग
वेन्नी से पूछता है कि क्या तुम इसी हाई स्कूल में पढ़ते हो? वेन्नी कहता है कि हाँ, मैं यहाँ एक ट्रांसफ़र स्टूडेंट हूँ, मैं यहाँ अपने होम टाउन से स्टडी के लिए आया हूँ। तभी विंग वेन्नी से कहता है कि ठीक है वेन्नी, हम बाद में मिलते हैं, और विंग वहाँ से चला जाता है। विंग जब अपने क्लास पहुँचता है वो वांगजी से कुछ नहीं कहता और वो अपने सीट पे जाके बैठ जाता है। वांगजी उस समय विंग से कुछ कहना चाहता था लेकिन वो कुछ कह नहीं पाता। विंग अपने मन में सोचता है कि क्या तुम्हें माफ़ी भी नहीं मांगने आती, और वही म्यान म्यान उन दोनों को देख रही होती है। तभी वहाँ टीचर आ जाती है और कहती है कि आज हमारी क्लास में एक नया ट्रांसफ़र स्टूडेंट आया है। विंग की क्लास में वो ट्रांसफ़र स्टूडेंट वेन्नी ही होता है। टीचर वेन्नी को विंग के सामने वाली सीट पे जाके बैठने के लिए कहती है। विंग वेन्नी से बात करने लगता है। वांगजी को उस समय थोड़ा बुरा फील होता है। तभी हम फ्लैशबैक देखते हैं कि वांगजी म्यान म्यान को स्वीट्स दे रहा होता है। वांगजी म्यान म्यान से कहता है कि मुझे तुमसे कुछ कहना है। तभी वहाँ से दो लड़कियाँ बात करते हुए जा रही होती है। उनमें से एक लड़की कहती है कि क्या तुम्हें पता है बीएल क्या होता है? तो दूसरी लड़की कहती है कि हाँ मुझे पता है, उसका मतलब बॉयज लव होता है ना, मैं उसकी बहुत बड़ी फैन हूँ।
मैं वांग
वांगजी ये सब बातें सुन लेता है।
वांग
वांगजी सोचता है कि म्यान म्यान भी तो उस दिन इसी के बारे में बात करी थी, इसका मतलब ये तो नहीं कि म्यान म्यान गर्ल्स को लाइक करती है। तभी म्यान म्यान वांगजी से पूछती है कि तुम क्या कहना चाहते थे। वांगजी थोड़ा हिचकिचाने लगता है और कहता है मैं तुमसे कहना चाहता था।
मैं
तभी म्यान म्यान कहती है तुम्हें मुझसे क्या कहना है। वांगजी हिचकिचाहट में कह देता है कि मैं विंग को पसंद करता हूँ, क्या तुम मेरी मदद करोगी?
म्यान म्यान कहती है कि क्या तुम्हें ये कहना था, मुझे लगा कि तुम मुझे प्रपोज करने जा रहे थे।
चलो अच्छा है कि तुमने मुझे प्रपोज नहीं किया, क्योंकि मैं तुम्हें ऐसे भी रिजेक्ट कर देती और मुझे अपने लाइफ में सिंगल रहना है।
क्योंकि और
और वैसे तुमने मुझे पहले क्यों नहीं कहा कि तुम विंग को पसंद करते हो, क्योंकि मुझे तुम और विंग साथ में बहुत क्यूट दिखते हो।
क्योंकि चलो अब जब तुमने मुझे कह ही दिया है कि तुम विंग को पसंद करते हो तो मैं तुम्हारी ज़रूर मदद करूँगी।
वांगजी अपने मन ही में सोचता है कि ये मेरे साथ आजकल हो क्या रहा है।
पहले
पहले मेरा एक लड़के से किस हो जाता है,
उसके बाद मैं जिस लड़की को पसंद करता हूँ उससे प्रपोज करने से पहले ही मुझे उससे रिजेक्शन मिल जाती है। तभी म्यान म्यान कहती है कि क्या वो स्वीट्स तुम मेरे लिए लेके आए थे? तुम्हें वो स्वीट्स मुझे देने की कोई ज़रूरत नहीं, मैं तुम्हारी मदद ये बिना स्वीट्स लिए भी कर सकती हूँ। और कहती है तुम्हें ये स्वीट्स विंग को देने चाहिए। चलो हम क्लास चलते हैं, विंग क्लास आता ही होगा। म्यान म्यान और वांगची जब क्लास पहुँचते हैं, म्यान म्यान वांगची को गुड लक विश करती है। यही हमारा फ्लैशबैक खत्म होता है। वांगची विंग से बात करने की कोशिश करता है लेकिन विंग उसे इग्नोर कर देता है और विंग वेनी से बात करने लगता है। आगे हम देखते हैं कि लंच टाइम हो चुका है। तभी वांगची विंग से कुछ कहने वाला होता है। तभी विंग वेन्नी से कहता है कि क्या तुम मेरे साथ लंच करने चलोगे? वेन्नी कहता है कि हाँ क्यों नहीं, वैसे क्या तुम चल सकते हो, क्या तुम्हें मेरी मदद चाहिए? विंग कहता है कि अब तुम मुझे जो इतना फोर्स कर रहे हो, मैं तुम्हारी मदद लेने के लिए तैयार हूँ। विंग ऐसा कह के अपना हाथ वेन्नी के कंधे पे रखता है। वेन्नी भी अपना हाथ विंग के कमर पे रखता है और चलने लगता है। वांगची को ये देख के अच्छा नहीं लगता। लंच के टाइम विंग वेन्नी के साथ लंच करने लगता है। विंग और वेन्नी काफी हंस हंस के बात कर रहे होते हैं। वांगची को ये देख के अच्छा नहीं लगता। तभी वांगची के पास म्यान म्यान आती है
और कहती है आज तुम विंग के साथ लंच क्यों नहीं कर रहे और विंग ने तुमसे आज एक भी बार क्लास में बात क्यों नहीं की? वांगची म्यान म्यान को सारी बातें बता देता है
कि कल विंग और उसके साथ क्या हुआ था।
म्यान म्यान वांगची से कहती है कि उसका तुम पे गुस्सा होना ऑब्वियस था, तुमने सोचा कि अगर तुम्हारे साथ कुछ हो जाता तो, तो विंग को कैसा लगता? वो तुम्हें अपना अच्छा दोस्त मानता है, तुम्हें विंग से जल्दी माफी मांग लेनी चाहिए, नहीं तो बात और बिगड़ जाएगी। तब मैं नहीं कह सकती कि तुम विंग को अपना लव कन्फेस कर पाओगे या नहीं। वांगची अपने मन ही में सोचता है कि इसमें अभी लव कन्फेशन की बात कहाँ से आ गई। वांगची म्यान म्यान से कहता है कि हाँ मैं विंग को जल्दी ही मना लूंगा। आगे हम देखते हैं जब विंग अपने क्लास में पहुंचता है तब विंग को अपने सीट पे स्वीट्स दिखते हैं। विंग अपने मन में सोचता है कि ये स्वीट्स मेरे सीट पे कहाँ से आए। विंग देखता है कि उस स्वीट्स के बॉक्स पे एक लेटर चिपका हुआ है
जिस पे लिखा हुआ होता है फॉर विंग।
विंग सोचता है कि किसी लड़की ने ये मेरे लिए रखा है। तभी विंग वेन्नी से कहता है कि वेन्नी तुम्हें क्या लगता है कोई लड़की मुझे सीक्रेटली पसंद करती है और वो मुझे इस स्वीट के जरिए कन्फेस करना चाहती है?
वेन्नी कहता है कि हाँ मुझे भी यही लगता है।
तभी विंग स्वीट्स खाने लगता है। विंग को वो स्वीट्स बहुत अच्छे लगते हैं तो वो उसे पूरा खा जाता है। वेन्नी भी वही होता है तो विंग वेन्नी से कहता है कि सॉरी वन्नी, स्वीट्स इतने अच्छे थे तो मैं तुम्हें ये देना भूल गया।
ये
तभी विंग देखता है कि उस स्वीट्स के बॉक्स के अंदर एक और लेटर है।
विंग
विंग उस लेटर को पढ़ता है तो उसमें लिखा हुआ होता है, सॉरी विंग। विंग समझ जाता है कि वांगजी ने उसके लिए ये स्वीट्स रखे थे। तभी वहाँ वांगजी आ जाता है। विंग ये देखकर वो बॉक्स अपने पीछे छुपा लेता है। तभी वांगजी उससे कहता है कि तो तुमने वो खा लिया। विंग कहता है कि क्या क्या मैंने खा लिया? अगर तुम उन स्वीट्स की बात कर रहे हो तो वो स्वीट्स वन्नी ने खा लिए थे।
वांग
वांगजी ये सुनकर मुस्कुराने लगता है कि विंग के फेस पर स्वीट्स लगे हुए थे।
क्योंकि। वांग।
वांगजी उन स्वीट्स को साफ करते हुए कहता है, ओ अच्छा। तभी विंग का दिल काफी जोरों से धड़कने लगता है। हे गाइस, तो आज का पार्ट यहीं ख़त्म करते हैं। आपको अगर ये स्टोरी पसंद आई तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Thanks for watching my video. Bye.